आज इनकी बाइस राज्यों में सरकारे हैं मैं चैलेंज करता हूँ परजानमंत्री जी इस एक साल के अंदर आप अपने इन बाइस राज्यों के अंदर कोई काम करके दिखादो जो दिल्ली के अंदर काम हुए बिजली मुप्त करके दिखादो स्कूल धिक करके दिखादो अ के अब यायेंगे कि आपके घर में आएंगे चुनाव और कहेंगे जो जो केजरी वाल ने किया वह सारा काम रिवंकरेंगे। जो जो केजरीवाल ने किया, सारा काम हम करेंगे, तो उनको कहना फिर तुमारी क्या जरूरत है, केजरीवाल है हमारे सारे काम करने के लिए, फिर इनकी क्या जरूरत है, चलो इनको एक मौका देते हैं, इनसे ये पूछना केजरीवाल ने बिजली फ्री कर दी, आज इनकी बा राजस्तान में, मद्यपरदेश में, 36 गड़ में, उत्तर परदेश में, उत्तराखंड में, कहीं इन्होंने बिजली फ्री करी हो। इनकी 22 राज्यों में सरकारें हमने दिल्ली के अंदर गरीबों के लिए शिक्षा शांदार कर दी। सरकारी स्कूल अच्छे कर दिये, यह आएं आपके पास और कहें हम केजरी वाल के सारे काम करेंगे, इनसे पूछना कौन से राज्य के अंदर तुमने स्कूल ठीक करें। मैं गुजरात में 30 साल से इनकी सरकारें एक स्कूल दिखा दो, मैं गुजरात गया था परचार करने के लिए पिछली बार दो साल पहले, एक स्कूल नहीं मिला जो इन्होंने ठीक करा, गरीबों की शिक्षा का सप्ट्या नास कर दिया हैं यह बाइस राज्यों में इनकी सर 17 सितम्बर को आप 75 साल के हो जाओगे अगली साल 17 सितम्बर को आप रिटायर हो हुआ लोग ये कह रहे हैं, दस साल हो गाए मौदी जी को राज करते, करते, दस साल में उन्होंने कुछ नहीं करा, जब ये रिटायर होएंगे तो लोग सोचेंगे क्या करके गया, कुछ नहीं करके गया, आखरी एक साल में करके जाओगे तो लोग कहेंगे चलो दस साल में कुछ न परवरी के पहले इन बाइस के बाइस राज्यों में बिजली मुफ्त कर दो दिल्ली के चुनाओं में मोदी जी का प्रचार करूँगा मैं इन 22 राज्यों के अंदर आप बिजली मुफ्त करके दिखा दो जैसे दिल्ली में हमने दिल्ली के लोगों की बिजली मुफ्त करिये आपका परचार केजरी वाल करेगा दिल्ली के